नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की राशि 18 अगस्त को बैंक खाते में डालेंगे सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren रक्षाबंधन के एक दिन पूर्व 18 अगस्त को पाकुड़ जिले में महिला लाभुकों के खाते में डीबीटी के माध्यम से एक हजार रुपये की सम्मान राशि हस्तांतरित कर Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का शुभारंभ करेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री ने गुरुवार को अपने आवासीय कार्यालय में मुख्य सचिव एल खियागते, मुख्यमंत्री के अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार, महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के सचिव मनोज कुमार तथा सूचना एवं प्रौद्योगिकी सचिव विप्रा भाल और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विभिन्न जिलों के उपायुक्तों के साथ बैठक कर इस महत्वाकांक्षी योजना के लिए विशेष शिविरों में मिल रहे आवेदनों और अब तक की स्वीकृति आवेदनों की विस्तृत समीक्षा करते हुए अधिकारियों को कई अहम निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लिए जो महिलाएं आवेदन कर रही हैं, उनके आवेदन की प्राप्ति एवं स्वीकृति के साथ चयनित लाभुकों को उनके बैंक खाते में समान राशि हस्तांतरित किए जाने की जानकारी एसएमएस के माध्यम से दे, ताकि उनको यह पता चल सके कि राज्य सरकार द्वारा Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की सम्मान राशि उनके बैंक खाते में डाली जा चुकी है। उन्हें साइबर अपराध से बचाव को लेकर एसएमएस के माध्यम से जागरूकता संदेश भी भेजे। सीएम हेमंत ने सरकारी नौकरियों को लेकर की बड़ी घोषणा। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने रांची के मोराबादी मैदान में झंडोत्तोलन किया। इस दौरान समारोह स्थल पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम थे। कार्यक्रम में आने वाले लोगों पर पैनी नजर रखी जा रही थी। सघन जांच के बाद ही लोगों को प्रवेश दिया गया। सीएम हेमंत ने सबसे पहले सभा को संबोधित करते हुए Jharkhand के वीर सपूतों के साथ साथ स्वतंत्रता संग्राम में हिस्सा लेने वाले सेनानियों को याद करते हुए उन्हें नमन किया। इस दौरान उन्होंने सरकारी नौकरियों को लेकर घोषणाएं की है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी है। अक्टूबर तक पैंतीस हजार पदों पर नियुक्ति हो जाएगी। इसके अलावा cm Hemant Soren ने प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना के तर्ज पर स्वास्थ्य बीमा की घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार मुख्यमंत्री अबुआ स्वास्थ्य योजना की शुरुआत करने वाली है। इसके तहत प्रति परिवार पंद्रह लाख रुपए तक की स्वास्थ्य बीमा लोगों को मुहैया कराई जाएगी। साथ ही साथ मुख्यमंत्री अस्पताल संचालन एवं रख रखाव योजना पर 135 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। Jharkhand के छह लाख तिरसठ हजार किसानों का दो लाख तक का कर्ज होगा माफ। बैंक राज्य में कृषि क्षेत्र को अपनी सर्वोच्च प्राथमिकता में शामिल करे। सरकार जनता के कल्याणकारी योजनाओं को उन तक पहुंचाने के लिए कृत संकल्पित है। उक्त बातें वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कही है। मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव प्रोजेक्ट भवन सभागार में राज्य स्तरीय बैंकर समिति की त्रैमासिक बैठक में बोल रहे थे। अठासीवीं त्रैमासिक बैठक में ऋण योजनाओं की समीक्षा की गई और बैंक अधिकारियों को सरकार की योजनाओं के लिए तैयार रहने को कहा है। बताया गया है कि इस बार छह लाख तिरसठ हजार किसानों का अधिकतम दो लाख रुपए तक का कर्ज माफ हो सकेगा।
पहली योजना वाले चार लाख तिरसठ हजार और इस योजना के दौरान नए जोड़े गए एक लाख नब्बे हजार किसान इसके पात्र होंगे। नए किसानों के केवाईसी की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। 2024-25 के दौरान अब किसानों का ऋण पचास हजार से दो लाख तक माफ किया जाना है। कोलकाता की घटना के विरोध में रिम्स में दूसरे दिन भी कार्य बहिष्कार। कोलकाता में महिला डॉक्टर के दुष्कर्म के बाद हत्या के विरोध में रिम्स के जूनियर डॉक्टरों ने बुधवार को भी कार्य बहिष्कार किया है। जूनियर डॉक्टरों ने ओपीडी सहित रूटीन सर्जरी में अपनी सेवाएं नहीं दी है। वहीं सीनियर डॉक्टरों से भी आग्रह कर ओपीडी व रूटीन सर्जरी सेवाएं ठप कराई गई। जूनियर डॉक्टर अस्पताल आए, लेकिन सिर्फ वार्ड में पहले से भर्ती मरीजों की सेवा में लगे रहे। जूनियर डॉक्टरों द्वारा रूटीन सर्जरी में सहयोग नहीं करने के कारण पहले से तय सर्जरी नहीं हो पाई, सिर्फ माइनर सर्जरी की गई। हालांकि इमरजेंसी में आए मरीजों को परेशानी न हो, इसके लिए जेडीए ने वहां ज़्यादा संख्या में जूनियर डॉक्टरों को तैनात किया था। रिम्स के पंजीयन काउंटर से बुधवार को कुल तीन सौ नवासी मरीजों की पर्ची जारी की गई। हालांकि इसमें सबसे अधिक दो सौ बानवे को इमरजेंसी में परामर्श दिया गया। चतरा में तालाब में डूबने से दो बच्चों की मौत। चतरा जिले के सदर थाना क्षेत्र के ब्राह्मणा पंचायत के भाग गांव में तालाब में डूबने से दो बच्चों की मौत हो गई है। मृतक दोनों बच्चे रिश्ते में भाई थे। घटना के संबंध में ग्रामीणों ने बताया है कि दोनों भाई गांव के स्कूल में 15 अगस्त को झंडा फहराने जाने के बाद अन्य बच्चों के साथ पोखरा में स्नान करने चले गए। इसी दौरान 10 वर्षीय राजन और सोनू गहरे पानी में चले गए, जिससे दोनों डूब गए। वहीं साथ नहा रहे अन्य बच्चों ने भागकर घर आए और परिजनों को इसकी जानकारी दी है। इसके बाद घर वाले तालाब पहुंचे और बच्चों को निकालकर उपचार के लिए सदर अस्पताल ले जाए, जहां चिकित्सकों ने दोनों को मृत घोषित कर दिया। घटना के बाद से गांव में मातम का माहौल है। गढ़वा में मंत्री मिथिलेश ने फहराया तिरंगा। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर गढ़वा के टाउन हॉल स्थित मैदान में पेयजल स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने ध्वजारोहण किया है। इस दौरान मंत्री ने परेड का निरीक्षण किया। बता दें कि गढ़वा शहर के टाउन हॉल के मैदान में अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मुख्य समारोह में मुख्य अतिथि सूबे के पेयजल स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने नौ बजकर एक मिनट पर झंडोत्तोलन किया है। इससे पहले कार्यक्रम स्थल पर मुख्य अतिथि मंत्री मिथिलेश ठाकुर को सलामी दी गई। इसके बाद मंत्री ने परेड में शामिल टुकड़ी का निरीक्षण किया। इस मौके पर डीसी, एसपी, जिला जज, सीआरपीएफ एक सौ बहत्तर कमांडेंट सहित जिले के तमाम अधिकारी मौजूद थे। पारा शिक्षक छह हजार मानदेय बढ़ोतरी पर अड़े। मानदेय वृद्धि को लेकर शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम और विभागीय अधिकारियों की Jharkhand सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के बुधवार को हुई एक और बैठक बेनतीजा रही। बैठक में शिक्षा मंत्री प्रति माह दो हजार रुपये मानदेय बढ़ाने को तैयार थे, लेकिन पारा शिक्षक नहीं माने। पारा शिक्षक वेतनमान के समतुल्य मानदेय बढ़ाने की मांग पर अड़े रहे। वहीं अंत में तय हुआ है कि रक्षाबंधन के बाद फिर से बैठक होगी और मानदेय बढ़ोतरी पर मंथन होगा। बैठक में कहा गया है कि पारा शिक्षकों का सेवाकाल बासठ वर्ष करने पर मुख्यमंत्री की सहमति के बाद विचार किया जाएगा।
आकलन परीक्षा से प्रभावित पाँच हजार सहायक अध्यापक के त्रुटिपूर्ण उत्तर के अंक का निष्पादन करने के लिए शिक्षा मंत्री ने जैक अध्यक्ष से बात करने की भी बात कही है। बोर्ड और निगमों को लेकर झामुमो कांग्रेस में मतभेद नहीं। झारखंड के सत्ताधारी गठबंधन में झामुमो और कांग्रेस एक साथ ही राज्य में शेष बचे बोर्ड एवं निगमों का बंटवारा करने पर सहमत हो गए हैं। इसमें राजद के कार्यकर्ताओं को सदस्य के रूप में जगह मिल सकती है। महागठबंधन के दोनों प्रमुख दलों के शीर्ष नेताओं की सहमति के बाद इसे मूर्त रूप दिया जाएगा। Jharkhand राज्य अल्पसंख्यक आयोग को लेकर यही प्रक्रिया चली है। इधर महिला आयोग और समाज कल्याण बोर्ड जैसे संस्थानों के अध्यक्ष एवं सदस्यों का मनोनयन होना अभी बाकी है। दोनों में एक कांग्रेस और एक झामुमो के हिस्से में आना है। कांग्रेस सूत्रों के अनुसार विधानसभा चुनाव को लेकर सीट बंटवारे के क्रम में ही इस पर निर्णय हो जाएगा। रांची में खुलेगा सीबीएसई का क्षेत्रीय कार्यालय। Jharkhand के केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के स्कूलों और विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। उनकी वर्षों पुरानी मांग पूरी हुई है। अब रांची में सीबीएसई के रीजनल ऑफिस और सेंटर ऑफ एक्सीलेंस खोले जाने की घोषणा की गई है। इस संबंध में सीबीएसई ने अधिसूचना जारी कर दी है। अब झारखंड के स्कूलों के लिए सीबीएसई का क्षेत्रीय कार्यालय पटना न होकर रांची होगा। रांची में खुलने वाले क्षेत्रीय कार्यालय के लिए तैंतालीस पदों पर सृजन भी किया जाएगा। वहीं रांची के अलावा छह और क्षेत्रीय कार्यालय सह सेंटर ऑफ एक्सीलेंस खोले जाने की घोषणा की गई है। इसमें अहमदाबाद, गुड़गांव, कोलकाता, लखनऊ और रायपुर शामिल है। Jharkhand सचिवालय में चार सौ चौवन पदों पर भर्ती। Jharkhand सचिवालय आशुलिपिक सेवा के तहत 455 आशुलिपिकों की नियुक्ति होगी। इनमें चार सौ चौवन नियमित तथा एक बैकलॉग पद शामिल हैं। इन पदों पर नियुक्ति के लिए Jharkhand आशुलिपिक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा 2024 का आयोजन Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा किया जाएगा। आयोग ने बुधवार को इसका विज्ञापन जारी कर दिया है। इसके तहत इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 6 सितंबर से 5 अक्टूबर तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। किए जाने वाले ऑनलाइन आवेदन में किसी प्रकार का संशोधन 7 से 10 अक्टूबर तक होगा। वहीं इस परीक्षा में शामिल होने के लिए संबंधित कौशल योग्यता के साथ साथ स्नातक उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। राज्यपाल ने दुमका में किया ध्वजारोहण। 15 अगस्त पर भारत अपना अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया। स्वतंत्रता दिवस पर झारखंड के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार ने झारखंड की उप राजधानी दुमका में ध्वजारोहण किया। स्वतंत्रता दिवस पर अपने संबोधन की शुरुआत संतोष गंगवार ने जय जोहार के साथ किया है। बता दें, Jharkhand वासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की बधाई और शुभकामनाएं देते हुए राज्यपाल ने कहा है कि आज का दिन देशवासियों के लिए बहुत ही गर्व का दिन है। आज ही के दिन भारत ने सदियों की गुलामी के बाद ब्रिटिश दासता से मुक्ति पाई थी। राज्यपाल ने कहा है कि यह आज़ादी कई महान सपूतों के बलिदान और त्याग से प्राप्त हुई है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार भगत सिंह, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, बाबा साहेब भीमराव, लाला लाजपत राय आदि शहीदों ने स्वतंत्रता के लिए अपना अमूल्य योगदान दिया है। आज के दिन हम इन सभी को श्रद्धापूर्वक नमन करते हैं।
प्रधानमंत्री मोदी को राखी बांधेगी धनबाद की पांच बेटियां। गांधी बालिका विद्यालय बलियापुर की पांच छात्राएं 19 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को राखी बांधेगी। केजीबीवी बलियापुर उत्तरी छोटानागपुर प्रमंडल से चयनित होने वाला एकमात्र विद्यालय है। सभी चयनित छात्राएं अपनी शिक्षिका के साथ आसनसोल आनंद विहार स्पेशल ट्रेन से 16 अगस्त को नई दिल्ली के लिए रवाना होंगी। दरअसल राज्य के 30 केजीबीवी से पाँच पाँच छात्राओं का छह दल राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली के लिए रवाना होगा। इसके साथ छह शिक्षिकाएं भी रहेंगी। इस दौरान सभी छात्राएं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से भी मुलाकात करेंगी। नई दिल्ली के विभिन्न ऐतिहासिक स्थल का भी भ्रमण करेंगी। धन्यवाद।